पाकिस्तान टीम के सामने अब न्यूजीलैंड की चुनौती है, वो भी सेमीफाइनल वन में, जो कि सिडनी cricket ग्राउंड में होना है। आ, पाकिस्तान टीम फाइनली क्वालिफाई कर चुकी है सेमीफाइनल के लिए बांग्लादेश को हराकर, और अब जब सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है तो इससे पहले का सफ़र यानी सेमीफाइनल में पहुंचने तक का सफ़र काफ़ी स्ट्रगल से भरा रहा था पाकिस्तान के लिए। पहले इंडिया से हारे, फिर जिम्बाब्वे से हारे, नीदरलैंड्स के खिलाफ जीत हासिल की काफ़ी मुश्किल से। बैटिंग ऑर्डर तब भी स्ट्रगल कर गया था, जब भी आप देखें नीदरलैंड ने फिर भी 91 रन्स बनाए थे, तब भी पांच आउट हो गए थे पाकिस्तान के। साउथ अफ्रीका के खिलाफ मैं कहना चाहूँगा कि अच्छे तरीके से वो जीती आ, आ, पाकिस्तान की टीम, और उसके बाद बांग्लादेश के खिलाफ भी अच्छे तरीके से जीती पाकिस्तान की टीम। और Babar Azam ने क्वालिफाई करने के बाद जब टीम क्वालिफाई कर गई पाकिस्तान की सेमीफाइनल्स के लिए, तब एक स्पीच दी थी, उसमें मेन ये चीज़ कही थी कि जिस हिसाब से बाकी सबकी उम्मीद थी हम हमसे कि हम पिछले कुछ मैचों में कैसा परफॉर्म करें, हमने उसी के हिसाब से परफॉर्म करा है और हमने अपने ट्रस्ट के हिसाब से हर किसी प्लेयर पर ट्रस्ट किया, अपने जो टीममेट्स हैं सब पे ट्रस्ट किया, उसके हिसाब से हम खेले और वो हमारे लिए रंग लाया है। अब हमें उम्मीद मिली है, यानी हम हमें एक रोशनी की किरण मिली है सेमीफाइनल्स। इससे पहले जो हुआ वो सब भूल के अब सेमीफाइनल की तरफ फोकस करें, न्यूजीलैंड को हराएं और उससे आगे बढ़ें। यही कहा मेनली Babar Azam ने। और और उसके बाद एक बड़ी चीज़ ये कही, mohammed haris की तारीफ करी Babar Azam ने कि पिछले दो मैचों में mohammed haris जिस हिसाब से उन्होंने बल्लेबाजी करी है वो बहुत बढ़िया है और उम्मीद उनसे यही की जा रही है कि वैसे भी लगातार सेमीफाइनल में भी पाकिस्तान के लिए वो ऐसा ही परफॉर्मेंस करके दिखाएं। और उन्होंने ये भी कहा कि छोटी छोटी चीज़ें या छोटे छोटे आपके जो सक्सेस मिलती है वो आपको एक बड़ा कॉन्फिडेंस दे के जाती हैं और अगर मान लीजिए आप एक अच्छे कॉन्फिडेंस से एक बड़ा मैच जीत जाते हैं तो अगले मैच में जब आप उतरते हैं तो उसमें आपका कॉन्फिडेंस अलग ही होता है। वैसे तो चिंता का विषय है Babar Azam की खुद की फॉर्म, T20worldcup में पांच मैच खेले, पांच मैचों में सिर्फ उनतालीस रन बना पाए हैं, उनका स्ट्राइक रेट रहा है सिर्फ साठ या इकसठ के आसपास और जो उनका एवरेज रहा है वो सात दशमलव आठ का रहा है सिर्फ। तो उनकी बल्लेबाजी खुद चिंता का विषय बनी हुई है। आ, पहले तो हम ये कहते थे कि इनके ओपनर्स पर यानी रिजवान और बाबर पर डिपेंडेंट होती थी ये टीम, लेकिन अब mohammed haris ने भी अच्छा परफॉर्म करके दिखाया पिछले दो मैचों से, इफ्तिकार ने भी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया है, शादाब ने तो फास्टेस्ट फिफ्टी भी मार दी थी पाकिस्तान के लिए साउथ अफ्रीका के खिलाफ मुकाबले में। अच्छे बल्लेबाजी वो भी कर रहे हैं, ऑलराउंड परफॉर्मेंस भी अच्छे तरीके से कर रहे हैं शादाब, और नवाज भी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, ऑलराउंड परफॉर्मेंस बढ़िया दे के दिखा रहे हैं। तो मिडिल ऑर्डर अब दबाव उठा रहा है, यानी ओपनर्स पे से रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है, तो ये अच्छी बात है। मोहम्मद वसीम जूनियर अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, लगातार हैट्रिक्स पर पहुंच रहे हैं, यानी कि दो विकेट लगातार ले रहे हैं, हैट्रिक्स के चांसेस दे रहे हैं अपनी टीम को। और shaheen shah afridi ने पिछले मुकाबले में बांग्लादेश के खिलाफ चार विकेटें ली थी बाईस रन देकर चार ओवर में। तो सभी अपना अपना रोल अच्छे तरीके से निभा रहे हैं पिछले दो कुछ मैचों से। और यही बाबर ने स्पीच में, उस स्पीच में सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के बाद ये स्पीच दी, प्लेयर्स का मोटिवेशन बढ़ाया और सबको ऑल द बेस्ट भी कहा कि अब हम एज ए टीम मेट पिछला कुछ भूल के आगे बढ़ेंगे। और अब यही है कि पाकिस्तान न्यूजीलैंड को हराए पहले सेमीफाइनल में, इंडिया इंग्लैंड को हराए और ये दोनों फाइनल में भिड़े। और जैसा कि जानते हैं कि जब लीग मैचेस यानी ग्रुप मैच में इन दोनों का मुकाबला हुआ था तो नब्बे हज़ार से ज़्यादा लोग मेलबोर्न cricket ग्राउंड में आकर मुकाबला देख रहे थे। तो आप सोच सकते हैं कि पाकिस्तान और इंडिया का फाइनल हो जाए मेलबोर्न cricket ग्राउंड में तो कितने ज़्यादा लोग, कितनी तादाद में भीड़ आएगी इस पूरा मुकाबला देखने के लिए। लेकिन उससे पहले अब चुनौती है न्यूजीलैंड की पाकिस्तान के सामने, इंडिया के सामने चुनौती है इंग्लैंड की, तो ये बड़ी चीज़ है, हराना होगा। और एक बढ़िया और एक खास आंकड़ा मैं आपके सभी के साथ एक शेयर करूं तो जब जब पाकिस्तान और इंडिया दोनों ही क्वालिफाई करी हैं आईसीसी के किसी वर्ल्ड इवेंट में या कह सकते हैं वर्ल्ड कप टूर्नामेंट में, तो इंडिया ने वो फाइनल जीता है या कह, या कह सकते हैं वो वर्ल्ड कप जीता है। ऐसा हुआ था 1983 में, पाकिस्तान भी क्वालिफाई कर गई थी सेमीफाइनल में, इंडिया भी क्वालिफाई कर गई थी सेमीफाइनल में, और एंड में इंडिया ने वो वर्ल्ड कप जीता 1983 का। उसके बाद 2007 में भी हुआ था, पाकिस्तान क्वालिफाई कर गई थी सेमीफाइनल के लिए, आ, इंडिया क्वालिफाई कर गई थी सेमीफाइनल के लिए और फाइनल जीता इंडिया ने। 2011 के वर्ल्ड कप में भी ऐसा हुआ था, पाकिस्तान और इंडिया दोनों ही सेमीफाइनल में क्वालिफाई कर गई थी और फाइनल जीता था इंडिया ने। देखें अब हिस्ट्री तो पता नहीं रिपीट होगी या नहीं होगी, लेकिन सामने आपकी अभी चुनौती है दोनों टीमों के आगे ही। इंग्लैंड की चुनौती है इंडिया के सामने और पाकिस्तान के सामने है न्यूजीलैंड की चुनौती। अब इन चुनौतियों को पार करने के बाद ही हो सकता है कि दोनों का फाइनल हो और उम्मीद तो यही की जा रही है कि फाइनल हो और भीड़ भीड़ जो है काफ़ी तादाद में जुड़ेगी ये फाइनल देखने के लिए। देखना होगा कि सेमीफाइनल कैसा जाता है दोनों टीमों का, जो कि 9 नवंबर से शुरू है, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड 9 नवंबर, 10 नवंबर को इंडिया और इंग्लैंड का। देखना होगा कि किस तरीके से ये दोनों टीमें परफॉर्म करती हैं, क्या फाइनल होता है इन दोनों टीमों के बीच, ये बहुत दिलचस्प बात होगी देखने के लिए।